हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो जो हमारी सीरीज चल रही है जिसमें हम RBSE की सभी बुकों के जो भी नोट्स हैं कक्षा छः से लेकर बारह तक SST के, उनको हम देख रहे हैं। तो आज हमारा जो उसमें टॉपिक है वो है राजस्थान की जलवायु। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं, क्योंकि इस प्रकार के वीडियो हम डेली बेसिस पर डालते रहते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिएगा, राजस्थान की जलवायु को देखेंगे। तापमान व वर्षा के आधार पर राजस्थान को मुख्य रूप से चार जलवायु प्रदेशों में बांटा जा सकता है। तो आपसे सबसे पहला यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राजस्थान को कितनी जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है, तो चार है। और वो कौन कौन से हैं सो देखिए। पहला है शुष्क, दूसरा है अर्धशुष्क, तीसरा है अर्ध और चौथा है अत्यार्द्र। देखिएगा, शुष्क प्रदेश पश्चिमी राजस्थान शुष्क प्रदेश के अंतर्गत आता है। जो अपना पश्चिमी राजस्थान है जिसमें आपको पता होगा जैसलमेर है, बाड़मेर है, ये सभी जो ज़िले हैं वो पश्चिमी राजस्थान में आते हैं और ये शुष्क प्रदेश में आते हैं। अगर वर्षा की बात की जाए तो यहाँ पे 25 सेमी से भी वर्षा कम होती है। तो इस चीज़ को याद रखें कि जो जैसलमेर और बाड़मेर वाला पूरा क्षेत्र है उसमें जो वर्षा की स्थिति है वो 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है। अब चलते हैं अर्ध शुष्क की ओर, जिसमें यहाँ 25 से 45 सेमी तक वर्षा होती है। तो जो हमारा अर्ध शुष्क वाला भाग है उसमें जो वर्षा की स्थिति है वो 25 से 45 सेमी है। आगे चले तो देखिएगा आर्द्र है। आर्द्र प्रदेश को देखते हैं तो यहाँ 50 से 70 सेमी तक वर्षा होती है। इस की बात करें तो 50 से 70 सेमी तक इसमें वर्षा होती है। जिसमें ज़िले की बात करें तो देखिएगा अलवर, भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर, टोंक बूंदी और राजसमंद आते हैं। ये सभी ज़िले हैं जो कि आर्द्र प्रदेश के रूप में जाने जाते हैं राजस्थान में। अब चलते हैं अत्यार्द्र की ओर। तो अत्यार्द्र में देखिएगा जो वर्षा की स्थिति है वो पिचहत्तर सेमी से भी अधिक होती है। जिसमें अगर ज़िले की बात की जाए तो कोटा, बारां, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही और उदयपुर, ये सभी ज़िले हैं जो कि अति आर्द्र स्थिति में आते हैं और यहाँ पे जो वर्षा है वो पिचहत्तर सेंटीमीटर से भी अधिक होती है। अब देखिएगा कोपेन का वर्गीकरण को देखते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपसे ज़्यादातर जो पूछा जाता है कि ए डब्ल्यू क्या होता है, बी एस एच डब्ल्यू क्या होता है, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू क्या होता है और सी डब्ल्यू जी क्या होता है। तो देखिएगा कि जो ए डब्ल्यू होता है उसको हम कहते हैं उष्ण कटिबंध आर्द्र, ठीक है, और जो बी एस एच डब्ल्यू होता है उसको कहते हैं हम अर्ध शुष्क प्रदेश, और जो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू होता है उसको कहते हैं हम उष्ण शुष्क प्रदेश, जो कि RBSE में पूछा गया क्वेश्चन है। उसके बाद जो लास्ट है वो है सी डब्ल्यू जी, जिसको कहते हैं हम मानसून वर्षा प्रदेश। तो याद रखिएगा इन चारों को, A W, B S H W, B W H W और सी डब्ल्यू जी। कॉपेन का वर्गीकरण है जो कि बहुत बार पूछा जाता है।
अब देखते हैं राजस्थान की ऋतुएं। ऋतुओं में अगर हम देखें तो राजस्थान की ऋतुओं में ग्रीष्म ऋतु और वर्षा ऋतु। अब देखिए ग्रीष्म ऋतु की बात करें तो ये मार्च से मध्य जून की तक होती है। इस ऋतु में प्रचंड लू, आपको पता होगा लू किसे कहते हैं, जो गर्मियों में गर्म हवा चलती है रेगिस्तान में, हमारे राजस्थान में, उसको हम लू कहते हैं। और धूल भरी आंधियाँ चलती हैं किसमें, ग्रीष्म ऋतु में। अब वर्षा ऋतु की बात की जाए, ये मध्य जून से सितंबर तक रहती है, ये सबको पता होगा। अब राजस्थान के संदर्भ में देखते हैं कि राज्य में अधिकांश वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। तो इस चीज़ को विशेष रूप से आप याद रख सकते हैं, राजस्थान में जो वर्षा होती है वो दक्षिण पश्चिम मानसून से सर्वाधिक होती है। राज्य की औसत वर्षा है वो कितनी है, बावन पॉइंट सैंतीस सेमी। विशेष रूप से इसको भी आप याद रख सकते हैं कि बावन पॉइंट सैंतीस सेमी है वो वर्षा होती है राजस्थान में। राज्य के दक्षिण पूर्वी भाग से उत्तर पश्चिम भाग की ओर वर्षा लगातार कम होती जाती है। तो याद रखिएगा जो सबसे ज़्यादा होती है वो दक्षिण पूर्वी भाग में होती है और सबसे कम होती है वो उत्तर पश्चिमी भाग में होती है। सर्वाधिक वर्षा की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा होती है झालावाड़ में और सबसे कम होती है जैसलमेर में। और सब सर्वाधिक वर्षा वाला अगर स्थान की बात की जाए राजस्थान में तो वो माउंट आबू है, जिसमें सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। अब चलते हैं अपन रीत ऋतु की ओर, जो कि अक्टूबर से फरवरी तक होती है। तो भूमध्य सागरीय चक्रवातों जो कि पश्चिम विक्षोभ है से होने वाली वर्षा को मावठ कहते हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ है, देखिए REET में भी आया हुआ है और वैसे भी RBSE में बहुत ज़्यादा ये पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि जो विक्षोभ से, पश्चिमी विक्षोभ से जो वर्षा होती है उसको मावठ कहते हैं। और याद रखिएगा ये शरद ऋतु में पड़ती है, जो कि आपको पता होगा गेहूं और सरसों की फसल में काफ़ी उपयोगी होती है। तो इस चीज़ को भी आप विशेष रूप से याद रख सकते हैं कि मावठ क्या होती है। अब देखिएगा ग्रीष्म ऋतु की बात करते हैं तो ग्रीष्म ऋतु में राज्य का सबसे ठंडा स्थान है वो माउंट आबू है, क्योंकि इसकी ऊंचाई है वो अधिक है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि ग्रीष्म ऋतु में सबसे ठंडा स्थान कौन सा है राजस्थान में, तो माउंट आबू है। और क्यों है? क्योंकि इसकी ऊंचाई अधिक हो है। आपको अगर आपने साइंस पढ़ी हो तो आपको पता होगा कि जब आप ऊंचाई पे जाते चलते हैं तो वहाँ पे जो गर्मी है वो कम होती जाती है, जो टेम्परेचर है वो कम होता जाता है। तो यहाँ पे हमने राजस्थान की जलवायु के बारे में पढ़ा। इसके बाद हम पढ़ेंगे भारत की जलवायु, जो कि हमारे दूसरे वीडियो में रहेगी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस प्रकार के नोट्स हम जितने भी नोट्स बनाए हैं उनके वीडियो बना बना के डालते रहेंगे। और अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर हमारे Telegram पे हमें संपर्क करते हैं। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।